स्टूडेंट्स, social science के क्लास में कल हमने आपको सल्तनत काल की शुरुआत के बारे में पढ़ाया था। तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की पराजय के पश्चात दिल्ली में तुर्क शासन स्थापित हो गया था। इन तुर्क शासकों में मोहम्मद गोरी की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक गद्दी पर बैठा और उसने यहाँ पर तुर्क राज्यों के शा, का शासन संभाला। कुतुबुद्दीन ऐबक की चार वर्ष पश्चात ही मृत्यु हो जाने के बाद इल्तुतमिश गद्दी पर बैठा था और इल्तुतमिश ने दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया था और तब से ये दिल्ली सल्तनत कहलाने लगा था। कल हमने आप लोगों को इतना पढ़ाया था, इसके आगे का अब हम आपको आज शुरू करते हैं। आपके सामने स्क्रीन पर भारत का मैप है, जिसमें कि आपको कई कलर दिखाई दे रहे हैं और लाइनें, बाउंड्रीज बनी दिख रही हैं। इसमें जो रेड कलर से बाउंड्री बनी है, ये इल्तुतमिश के साम्राज्य को दर्शाती है, जिसको देख करके आप समझ सकते हैं कि उत्तर भारत का अधिकांश हिस्सा इल्तुतमिश के साम्राज्य में सम्मिलित था। इतने बड़े साम्राज्य को अच्छे से चलाने के लिए इल्तुतमिश ने शासन व्यवस्था पर जोर दिया और उसने अपनी शासन व्यवस्था बहुत ही अच्छे ढंग से संचालित की थी। इल्तुतमिश ने देश में एक राजधानी, एक स्वतंत्र राज्य और अफसरशाही व्यवस्था की स्थापना की थी। उसने इस अपने शासन को अच्छे से चलाने के लिए केंद्र को प्रांतों और स्थानीय शासन से जोड़ने की कोशिश की और इस व्यवस्था के अंतर्गत उसने अपने पूरे साम्राज्य को कई भागों में विभक्त किया। सुल्तान ने सबसे पहले अपनी सल्तनत को कुछ प्रांतों में बांटा। इन प्रांतों को इक्ता कहते थे और हर इक्ते में सुल्तान अपना एक जिम्मेदार सेनापति नियुक्त करता था, जिसको इक्तदार कहा जाता था। इक्तदार के पास अपनी सेना होती थी और प्रशासन को चलाने के लिए अधिकारी होता था। इक्तदार इन्हीं की सहायता से राज्य की रक्षा और नियंत्रण करता था, क्षेत्रों से कर वसूल करता था। अपने इक्ते से इकट्ठा किए कर से ही वो अपना और अपने अधिकारियों का, अपने सैनिकों का खर्च चलाता था। इस खर्च के उपरांत जो बचता था वो इक्तदार सुल्तान को भेज देता था। इसी तरह की शासन व्यवस्था बच्चों आप लोग आजकल भी देखते हैं। आजकल भी हमारे संपूर्ण देश को प्रांतों में बांटा जाता है। इन प्रांतों को हम लोग, आपको मालूम है, आजकल राज्य कहते हैं और वर्तमान में हमारा पूरा भारत देश उनतीस राज्यों में बटा हुआ है। उनतीस राज्यों के साथ साथ हमारे यहाँ सात केंद्र शासित क्षेत्र भी हैं।
जो कि अब नौ हो गए हैं। इल्तुतमिश ने इसी के साथ साथ मुद्रा व्यवस्था में भी सुधार किया और मुद्रा में सुधार करते उसने दो नई तरह की मुद्राएँ चलाई। एक चांदी का सिक्का होता था जिसको कि हम लोग, जिसको कि वो लोग चांदी का टंका कहते थे। ये आपके चित्र में दिखाया गया है, जिसको कि हम आपको साफ बड़ा करके दिखाते हैं। इसी के साथ साथ इल्तुतमिश ने तांबे का एक अन्य सिक्का चलाया जिसको जीतल कहा जाता था। बारह सौ छत्तीस में इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई और उसने अपने जीवन में ही अपना उत्तराधिकारी अपनी पुत्री रजिया को बनाया था, क्योंकि उसके पुत्र उतने योग्य नहीं थे। लेकिन जब रजिया सुल्तान प्रथम मुस्लिम शासिका बनने को थी तो सरदारों और उलेमा ने विरोध करके उसके पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज को गद्दी पर बैठा दिया। लेकिन वो बहुत ही दुर्बल शासक हो था और उसकी वजह से बाद में फिर 1236 में रजिया को दिल्ली की गद्दी पर बैठाया गया और वो सुल्तान कही जाने लगी। लेकिन बच्चों, आपको इसके साथ ही मालूम होना चाहिए कि उस समय में वो तुर्क सरदार और अमीर एक महिला को अपनी शासिका मानने से इनकार करते थे, क्योंकि उनको ये लगता था कि हम एक महिला के अधीन हो गए हैं। और जबकि उसी समय पर प्राचीन मिस्र और ईरान में महिलाओं ने रानी के रूप में शासन किया था, लेकिन यहाँ पर ये पहली महिला, मुस्लिम महिला शासिका थी, इसलिए इन अमीरों ने इसका बहुत विरोध किया। रजिया ने लगभग तीन वर्ष आठ माह शासन किया था। वो युद्ध में सेना का नेतृत्व भी करती थी, लेकिन अमीरों को ये लगने लगा कि वो उसके हाथ हाथ की कठपुतली नहीं बन सकती है और उन्होंने एक बार षड्यंत्र के द्वारा उसे गद्दी से हटा भी दिया था। बाद में रजिया के बाद उसका एक भाई और दो भतीजे भी बारी बारी से सुल्तान बने, जो कि अयोग्य निकले। अतः इल्तुतमिश के छोटे पौत्र नसरुद्दीन महमूद को दिल्ली का सुल्तान बनाया गया। नसरुद्दीन महमूद के समय में जब वो गद्दी पर बैठा 1246 में, उस समय में तुर्की सरदारों का एक दल, जो कि 40 सरदारों का दल था, वो अत्यधिक शक्तिशाली हो गया। इसके बारे में हमने आप लोगों को पहले बताया था कि इल्तुतमिश ने 40 तुर्की गुलाम सरदारों का दल बनाया था, जो कि तुर्कान ए चहलगानी कहलाता था। नासिरुद्दीन महमूद के समय में इतना शक्तिशाली हो गया कि जिसे भी चाहते गद्दी से उतार देते थे और जिसे चाहते गद्दी पर बैठा देते थे। बारह सौ छियालीस में इसी दल ने इल्तुतमिश के पौत्र नसरुद्दीन महमूद को सुल्तान बनाया। महमूद ने एक अमीर जिसका नाम बलबन था, उसको अपना नायक बनाया। बलबन ने धीरे धीरे अपनी स्थिति सुदृढ़ कर ली।
बलबन एक शक्तिशाली सरदार बन गया और बारह सौ पैंसठ ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद के बाद बलबन ही गद्दी पर बैठा। बलबन का चित्र आप लोगों की स्क्रीन पे सामने दिखाई दे रहा है। बलबन एक योग्य अनुभवी शासक था। उसने अपने शासनकाल में कई महत्वपूर्ण कार्य किए। उसने दिल्ली को भी सुरक्षित बनाने के लिए आसपास जंगल को कटवाया, साफ करवाया और वहाँ पुलिस चौकियों की का निर्माण कराया। इस प्रकार दिल्ली के आसपास रहने वाले मेवातियों के विद्रोह को रोकने में सफल रहा। मेवातियों के अलावा उसने अन्य विद्रोहों का भी दमन किया। बच्चों, तुमको ये भी बता दें कि बलबन कानून को लागू करने में बहुत कठोर बरत, कठोरता बरतता था। अपने आप को इस पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि मानता था, अर्थात वो राजा के दैवी अधिकार को, के सिद्धांत को मानता था और बहुत ही निरंकुशता और कठोरता की नीति अपनाता था। लेकिन अब इसके बारे में, बलबन के बारे में आगे हम आपको कल और पढ़ाएँगे। आज आप लोग अभी इसी को ध्यान से सुनिए और अच्छे से समझिए।